बार थाना क्षेत्र के जल गोविंद गाउं में बीती रात बार एसपी लिपी सिंग के नेतरित्व में छापे मारी मुटभीर के बाद इनामी अपराधी भगत मुखिया गिरफतार बीती रात बार के बरिया पुलिस पदाधिकारी लिपी सिंग को गुप्त सूचना मिली थी की 50,000 का इनामी और कई संगीन मामलों के आरोपी अर्विंद उर्फ भगत मुखिया अपने घर जल गोवी दगाउं में छिपा हुआ है इसी गुप्त सूचना पर लिपी सिंग के नेतरित्व में स्टी एफ के साथ साथ बार अनुमंदल के कई थाना धिक्षों को लेकर एक टीम का गठन कर बार थाना क्षेत्र के जल गोविंद गाउं को घेर लिया गया पुलिस को देखते ही अपराधियों की ओर से फाइरिंग शुरू हो गई जवावी कारवाई में गठित टीम ने भी फाइरिंग शुरू करती दोनों तरफ से लगभग 20 राउंड फाइरिंग होने के बाद भगत मुखिया को दबोच लिया गया पुलिस सूत्रों के अनुसार भगत मुखिया के पास से एक विदेशी पिस्टल कुछ जिंदा कार्टूस खोखे तथा कई मोबाईल सेक बरामद हुए हैं जानकारी के लिए बता दू की पुलिस के हथे चड़े अरविंद भगत मुखिया इन दिनों अपने इलाके में देहशत का पर्याय बनकर रह गया था कई संगीन मामलों के इस आरोपी को बार्ड पुलिस को बहुत दिनों से तलाश थी क्योंकि इसकी गिरफतारी नहीं होने के कारण बार्ड पुलिस प्रशासन पर भी विपक्ष द्वारा करारा प्रहार किया जा रहा था भगत मुखिया की अप्रत्याशित गिरफतारी ने सारे कयास पर विराम लगा दिया और बार पुलिस को निकम्मा साबित करने वाली जुबाने भी बंध हुबे